Hello students, welcome back to the channel I Tech World AKTU। आज की Video में अपनी Cyber Security की Playlist की यूनिट नंबर फोर्थ को कंटिन्यू कर रहे हैं। बेसिकली हमारा ये लास्ट Video रहने वाली है यूनिट नंबर फोर की। लेक्चर नंबर हमारा है ये थर्टी। सो, आज का जो हमारा मेन टॉपिक है वो है challenges in computer forensics. Last topic है इस यूनिट में हमने कंप्यूटर फोरेंसिक्स को हमने डिटेल में पढ़ा है कि क्या होता है, इसके सारे एस्पेक्ट भी देखें, अप्रोचेस भी देखें। तो अब जो लास्ट टॉपिक है वो हमारा चैलेंजेस, क्योंकि देखो कंप्यूटर फोरेंसिक्स में हम क्या करते आए, क्या हमने पढ़ा है कि कंप्यूटर से रिलेटेड जो भी इन्वेस्टिगेशंस होती हैं वो फोरेंसिक्स के अंडर आती हैं, और इन फोरेंसिक्स को करने में क्या-क्या चैलेंजेस, क्या-क्या हमें प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है, उनकी बात करेंगे। तो अगर मैं बात करूं, एक नज़र डालूं अपने Syllabus पे, तो Syllabus में आप देख सकते हैं कि हमने सारे ही टॉपिक्स ऑलरेडी कवर कर लिए हैं। बस ये जो हमारा लास्ट टॉपिक बचा है जो है चैलेंजेस इन कंप्यूटर फोरेंसिक्स। इसके बाद हमारी यूनिट नंबर फोर जो है टोटली कंप्लीट हो जाएगी। इसके बाद हम नेक्स्ट लेक्चर शुरू करेंगे यूनिट नंबर फाइव का। तो चैलेंजेस इन कंप्यूटर फोरेंसिक्स, तो सबसे पहले आप समझिए चैलेंजेस क्या होता है। चैलेंजेस माने प्रॉब्लम्स कंप्यूटर फोरेंसिक्स करने में। कंप्यूटर फोरेंसिक्स में हम क्या कर रहे थे, जो भी हमें एविडेंस मिल रहा था in the form of digital और फिजिकल, उसमें इन्वेस्टिगेट कर रहे थे, फोरेंसिक्स कर रहे थे। सो, पहला जो मेजर चैलेंज है कंप्यूटर फोरेंसिक्स का वो है इंक्रिप्शन। इंक्रिप्शन क्या होता है? किसी भी डेटा को, फॉर एग्जांपल कोई पीडीएफ है, कोई इमेज है, कोई टेक्स्ट है, उसको इनक्रिप्ट करना, इन द सेंस प्रोटेक्ट करना, पीडीएफ पर पासवर्ड लगा देना, इमेज को इनक्रिप्ट कर देना या फिर टेक्स्ट को प्लेन टेक्स्ट से साइफर टेक्स्ट में कन्वर्ट कर देना, ये सब चीजें आप आगे पढ़ेंगे, राइट। तो इसको इनक्रिप्ट कर देना, तो बेसिकली डेटा को प्रोटेक्ट कर देना ही इंक्रिप्शन होता है। डेटा को प्रोटेक्ट करना इंक्रिप्शन होता है एक तरीके से। तो एडवांसमेंट ऑफ इंक्रिप्शन, जो इंक्रिप्शन है वो काफी बढ़ गया है। तो ये सबसे मेन चैलेंज है। क्यों? क्योंकि डेटा इनक्रिप्ट हो गया, उसकी रियल डेटा को कलेक्ट करना, डेटा में से meta data, real meta data collect करना काफी डिफिकल्ट हो गया है। तो जैसे जैसे इंक्रिप्शन के स्टैंडर्ड हैं वो बढ़ते हैं, राइज हो रहे हैं, यानी ऊपर की तरफ जा रहे हैं, मोर सिक्योर्ड हो रहा है डेटा। और जो एल्गोरिथम है, फॉर एग्जांपल इंक्रिप्शन में एक एल्गोरिथम यूज होती है आरएसए, अगर आपने इसके बारे में सुना हो, आरएसए नहीं सुना तो आगे आप इसको पढ़ेंगे। वो एल्गोरिथम और कॉम्प्लेक्स होती जा रही है, उसको डिक्रिप्ट करना काफी डिफिकल्ट हो गया है और काफी टाइम कंज्यूमिंग हो गया है फॉर स्पेशलिस्ट टू डिक्रिप्ट। यानी जो कंप्यूटर फोरेंसिक, साइबर फोरेंसिक्स के स्पेशलिस्ट होते हैं उनको डेटा को डिक्रिप्ट करना बहुत ज्यादा टाइम कंज्यूमिंग और डिफिकल्ट हो गया है। And then piece together encrypted file into meaning meaningful information. अब देखो होता क्या है इंक्रिप्शन में, कोई भी टेक्स्ट है हमारे पास, फॉर एग्जांपल मैं अपना नाम लिखता हूँ, ये मेरा नाम है ऋतिक, ये मेरे पास कोई टेक्स्ट है, मैं क्या करूँगा इसे इनक्रिप्ट कर दूँगा। इनक्रिप्ट यानी प्लेन टेक्स्ट को मैं एक साइफर टेक्स्ट में बदल दूँगा। ये कोई कोड है मेरा, सिंपल एम परसेंट लगा के मैंने ये, ये कोड लिख दिया, ये मेरा नाम लिखा है, ये मैंने डिक्रिप्ट कर दिया। तो आप इसे पढ़ोगे आपको कुछ समझ में नहीं आएगा। मैं इसको इनक्रिप्ट करके किसी और के पास भेजूँगा और फिर वो जाके इसको डिक्रिप्ट करेगा R S A algorithm use करके, राइट। तो ये एक तरह से इंक्रिप्शन का मेथड होता है, आपको उसमें डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, बस इतना याद रखो इंक्रिप्शन का मतलब क्या होता है, डेटा को सिक्योर करना, प्रोटेक्ट कर देना। म-, जैसे कि हम पीडीएफ पर पासवर्ड लगा देते तो जिसको पासवर्ड पता होता है सिर्फ वो ही खोल पाता है, राइट। दूसरा, पहली जो मेन प्रॉब्लम थी, चैलेंजेस आएगा 2 मार्क्स में आए तो आपको ये लिखना है the advancement of encryption, and second point लिखना है maintaining credible certification and industry standards in the field. तो बस 2 मार्क्स में आता तो खाली 2 पॉइंट लिख के छोड़ देना है आपको। क्रेडिबल इंफॉर्मेशन यानी ट्रस्टेड का सर्टिफिकेशन, मतलब हम जो भी काम कर रहे हैं उसमें हमें ट्रस्टेड सर्टिफिकेशन होना चाहिए। इंडस्ट्री के कुछ स्टैंडर्ड्स होते हैं उन्हें हमें फॉलो करना चाहिए। एन आई एस टी एक स्टैंडर्ड्स टेक्नोलॉजी है, एक इंस्टीट्यूट है, national institute of standard and technology. ये क्या करती है, कोई भी हम डिजिटलाइज काम करते हैं कंप्यूटर रिलेटेड, उसके बारे में रूल्स एंड रेगुलेशंस निकालती है। और ये US based, United State based agency, uh, institute है, right. And more standards need to be adopted for this field to make the gathered evidence and the compiled information used in court more credible in the eyes of the judge, jury and opposing attorney. तो क्रेडिबल क्या मतलब होता है कि जो भी हमें एविडेंस मिले हैं उनको मोर ट्रस्टेड बनाना है कि ये जो बिल्कुल चीज है बिल्कुल सत्य है, कोई भी हमें तथ्य मिला है उसको ट्रस्टेड दिखाना। तो हमें इसके बारे में और रूल्स एंड रेगुलेशन फॉलो करने पड़ेंगे ताकि जो भी हमें गैदर्ड एविडेंस मिले, जो भी हमने सबूत इकट्ठे करें, उनकी जो इन्फॉर्मेशन को हमने इकट्ठा करा है वो कोर्ट में मोर क्रेडिबल हो, यानी मोर विश्वसनीय हो, ट्रस्टेड हो, ज्यादा विश्वसनीय हो इन द आईज ऑफ जज, जो जज है, ज्यूरी है और अपोजिंग अटर्नीज, ठीक। ये दो मेन चैलेंजेस है, 2 मार्क्स में आया तो ये मोर देन इनफ है आपके लिए, ये लिख देना। पहला तो मेन चैलेंजेस है the advancement of encryption, right. दूसरा जो मेन चैलेंजेस है मेंटेनिंग क्रेडिबल सर्टिफिकेशन। इन दोनों का मतलब आपको हिंदी में समझ में आ गया होगा, नहीं आया तो एक लाइन में मैं दोबारा से शॉर्ट में बताता हूँ। एडवांसमेंट ऑफ इंक्रिप्शन, डेटा की सिक्योरिटी काफी बढ़ गई है। दूसरा मेंटेनिंग क्रेडिबल सर्टिफिकेशन, यानी हमें जो भी सबूत मिल रहे हैं उनको और विश्वसनीय बनाना, दैट्स इट। अब बात करें 7 मार्क्स के पर्सपेक्टिव से, तो देखो digital forensic, cyber forensic basically एक दूसरे के सबसेट है, ये भी हमने पढ़ा है। अ, तो हो सकता है कंप्यूटर फोरेंसिक्स अगर 2 मार्क्स में आए तो ये लिखना, या फिर 7 मार्क्स में आता है तो हमें डिजिटल फोरेंसिक्स के भी इसमें ऐड करने पड़ेंगे, क्योंकि बेसिकली देखो ये दू-, एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड है।
तो पहला जो है वो है डिजिटल फॉरेंसिक। डिजिटल फॉरेंसिक भी सेम वही होता है, सबसेट होता है computer forensic, cyber forensic, digital forensics का। तो इसमें डिजिटल फॉरेंसिक्स में अभी जो करंट इश्यूज और चैलेंजेस हैं वो क्या है, तीन है। पहला source related issues and challenges, दूसरा है law related issue and challenges, and third scientific related issue and challenges. तो तीन इसमें इशू है अभी डिजिटल फॉरेंसिक में, पहला सोर्स रिलेटेड, दूसरा लॉ से रिलेटेड, तीसरा साइंटिफिक से रिलेटेड। तो देखो अगर ये क्वेश्चन आता है सेवन मार्क्स में तो आपको इसमें ज्यादा कुछ समझने की जरूरत नहीं है, बस आपको ये जो फिगर है, डायग्राम है, एज इट इज बनाना है, जिससे पूरे पेज पे, ताकि एग्जामिनर का इम्पैक्ट, एग्जामिनर को आपके आंसर लिखने का इम्पैक्ट ज्यादा अच्छा लगे, दैट्स इट. इसलिए मैंने फिगर ऐड किया है यहाँ पे। तो सोर्स रिलेटेड इंफॉर्मेशन क्या होता है कि जो इंफॉर्मेशन है उसकी सोर्स पर, सोर्स का कौन सा है, कहाँ से इंफॉर्मेशन आई है, तो उसका इशू मान सकते हैं। पहला स्केलेबिलिटी का, कि वो कितना बढ़ सकता है। दूसरा collection and visualisation of digital evidence, evidence यानी कि जो एविडेंस मिले उनको कलेक्ट करने का इशू रहता है और विजुअलाइज यानी दिखाने का इशू रहता है। दूसरा लॉ रिलेटेड, लॉ में पहला इशू रहता है कोर्ट लेवल प्राइवेसी इशू, कि कोर्ट लेवल पे कितनी प्राइवेसी मेंटेन है। दूसरा presentation of digital evidence in court, court में डिजिटल एविडेंस के प्रेजेंटेशन पे कितने इश्यूज है। एंड तीसरा एविडेंस वैलिडेशन, कितना वो एविडेंस है वो वैलिडेटेड है। थर्ड है साइंटिफिक। साइंटिफिक रिलेटेड पहला है उसमें एंटी फॉरेंसिक टेक्निक, दूसरा है lack of hardware equipment. See देखो आपको इसकी डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये जो क्वेश्चन है सिर्फ एक टॉपिक है ऐड, जो कि मोस्ट प्रोबेबली आपके टू मार्क्स में आने के चांसेस हैं। अगर वो आएगा तो आप ये वाला जो मैंने बताया है दो पॉइंट ये लिखना। अगर बाई चांस ये क्वेश्चन सेवन मार्क्स में आता है लॉन्ग में, तो आपके पास कोई ना कोई कंटेंट होना चाहिए लिखने के लिए। तो पहले आपको ये दोनों पॉइंट, एक और दो, ये पॉइंट ऐड करने हैं। फिर थर्ड आपको ये डायग्राम एज इट इज बनाना है। इसमें समझने वाला एज सच कुछ ज्यादा पॉइंट ऑफ व्यू है नहीं, सिर्फ तीन याद रखना कि डिजिटल फॉरेंसिक्स में अभी जो इशू और चैलेंज चल रहे हैं वो तीन तरीके के चल रहे हैं। पहला सोर्स रिलेटेड, दूसरा लॉ से रिलेटेड, तीसरा साइंटिफिक से रिलेटेड। और उसके अंदर भी छोटे-छोटे दो तीन दो तीन पॉइंट है आपको एज इट इज लिखने हैं, राइट। अब बात करूं, अ, एक कॉमन पॉइंट्स की, तो आपको कुछ भी याद नहीं रहता कि साइबर फॉरेंसिक्स पूछ ले, आपको डिजिटल फॉरेंसिक्स पूछ ले, कंप्यूटर फॉरेंसिक्स पूछ ले, similarly almost, uh, ninety percent same term है। डिजिटल फॉरेंसिक्स एक बड़ी वो है ब्रांच, उसके अंदर ही आपका कंप्यूटर फॉरेंसिक्स आता है। तो ऑलमोस्ट नाइन्टी परसेंट सेम पॉइंट्स इनके लिए ऐड होते हैं। तो कोई भी पूछ ले challenges in digital forensic investigation, तो थर्ड पेज में आपको ये चीज ऐड करनी है, राइट। क्योंकि सेवन मार्क्स में आपको मैं ही एडवाइस दूँगा मिनिमम तीन पेज भरना, क्योंकि एग्जामिनर को आपका आंसर राइटिंग अच्छे से समझ में आनी चाहिए। तो पहला इश्यूज है legal issues, as it is लिखना है, इसमें कुछ चेंज नहीं करना आपको।
दूसरा है नेचर ऑफ डिजिटल एविडेंस, तीसरा अल्ट्रेशन ऑफ एविडेंस, नेक्स्ट है size and distribution of evidence, next है malware present in evidence, and last second last है स्टेगनोग्राफी, एंड लास्ट है इंक्रिप्शन। अगर मैं बात करूं इनकी अंडर की, अगर देखो आपको लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी इसके अंदर कुछ भी, स्टिल कुछ स्टूडेंट्स होते हैं जो कंटेंट ओवरराइट करना चाहते हैं, तो उसके लिए मैं आपको एक्सप्लेन कर दूं। तो लीगल इश्यूज क्या होते हैं, कोर्ट से रिलेटेड जितने भी इश्यूज होते हैं वो लीगल इश्यूज के अंदर आते हैं, कोर्ट रिलेटेड इश्यूज, राइट। दूसरा नेचर ऑफ डिजिटल एविडेंस, कोई भी डिजिटल एविडेंस होता है, हो सकता है वो वॉलेटाइल और इनवॉलेटाइल नेचर हो। वॉलेटाइल और इनवॉलेटाइल आपने, अ, सी में पढ़े होंगे। वॉलेटाइल माने जो डेटा उड़ जाता है। तीसरा अल्ट्रेशन, अल्ट्रेशन मतलब आप जैसे कपड़े सिलवाते हो तो उसमें अल्टर करवाते हो ना, इससे सिमिलरली एविडेंस में कोई छेड़छाड़ अल्ट्रेशन के अंदर आती है। नेक्स्ट पॉइंट है size and distribution of evidence, जो सबूत है वो कितना बड़ा है, उसका कितना डिस्ट्रीब्यूशन है, कोई फोटो इमेज वीडियो हुई तो कहाँ कहाँ वायरल है, तो इससे ये एक तरह से आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है मालवेयर। मालवेयर का आप मतलब सब जानते हो, मेलिशियस, माल से आता है मेलिशियस और वेयर से आता है सॉफ्टवेयर। हमने फर्स्ट सेकंड यूनिट में यही तो पढ़ा है और पढ़ाई किया हमने। तो जो प्रेजेंट एविडेंस में प्रेजेंट मालवेयर रहता है वो भी काफी सारे चैलेंज करते हैं इन्वेस्टिगेशन के दौरान। स्टेगनोग्राफी भी हमने पढ़ी है, इमेज में प्लस कर देते हैं मालवेयर, तो आपका हो गया स्टेनोग्राफी। एंड इंक्रिप्शन तो अभी हमने जस्ट पढ़ा है। इंक्रिप्शन क्या, security of data, protection of data, PDF है उसमें पासवर्ड लगा दिया, इमेज है उसमें कुछ सिक्योरिटी लगा दी, कोई, अ, टेक्स्ट है उसको प्लेन टेक्स्ट से साइफर टेक्स्ट में बदल दिया। तो ये सारे जो होते हैं हमारे चैलेंजेस होते हैं, तो ये आप इजीली लिख सकते हैं। अ, आपको कुछ भी समझ में ना आए तो ये सारे सेवन चैलेंजेस हैं, इनको लिख के एक्सप्लेन कर देना। बाकी जो टू मार्क्स के लिए मेन चैलेंजेस हैं ये हैं, और ये एक फिगर आपको बनाना पड़ेगा अच्छे मार्क्स के लिए। बाकी ये सेवन चैलेंजेस हैं, इनमें लिख देना अगर कुछ भी समझ में याद नहीं आता है तो। ओवरऑल चैलेंजेस यही होते हैं। और डिजिटल फोरेंसिक्स के पूछ ले या फिर कंप्यूटर फोरेंसिक्स में पूछ ले तो आप कंफ्यूज नहीं होना, दोनों ऑलमोस्ट सेम है। ओके, तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। यूनिट नंबर फोर इसी वीडियो के साथ हमारी खत्म होती है। अब हम नेक्स्ट लेक्चर में स्टार्ट करेंगे unit number five. Till then keep learning and don't forget to like the video. And still you have any doubt then comment down, I'll answer each and every comment, and also share the video with your friends, and don't forget to subscribe the channel. Thank you so much for watching my video.